हेई गाईज आज की विडियो लेटर है डिएबी लाइजेंड गेमगे के प्रॉब्लम से के लिखका आता है तूसे प्लेयर डाटा यू नीड तू गरांट एस फॉर स्टोरेज प्र मिशन की वज़ज़ से अगर आपने जो स्टोरेज परमिशन उसको इनेबल नहीं कि होता ह तो यह problem आती है, इसको solve करने के लिए हमें एक method इसको apply करना है जिसमें हमें जो permission उनको enable करना पड़ेगा, यह सब कैसे करेंगे आज की वीडियो में पताऊंगा, वीडियो को like जुरूर करें तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, तो इस problem को solve करने के लिए सबसे बहले हमें क्या करना है, हमें अपने device की setting है उसको open कर लेना है, तो setting open करने के बाद हमें निचे scroll down करना है setting में तो setting में जैसे मैं निचे scroll down करूँगा, यहाँ पर एक option देखेगा apps का, तो इस पर click करना है आपको, इस पर click करने के बाद यहाँ पर 4-5 आपको feature देखेंगे, तो यहाँ से आपको simply select कर लेना है manage apps पर, तो जैसे manage apps पर मैं click करूँगा, तो manage apps पर click करने के बाद हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर search कर लेना है kind master को, यहाँ फिर यह ओभी app है हमारा, जिसमें problem आ रही है उसको अपने, यहाँ से आपको search कर लेना है, तो फिलाल मैं अपने app को open कर लेता हूँ जिस app में problem आ रही है, open करने के बाद उसकी storage पर जाना है तो storage पर जाने के बाद, storage का clear catch कर देना अपने app का तो मैं अपनी storage का clear catch कर देता हूँ, clear data मत किजिएगा, clear data करने से आपको सारी app का जो memory होगी उड़ जाएगी इसके बाद क्या करना है, इसके बाद क्या करना है, हमें जाना है app permission पे तो app permission पे आने के बाद, हमें यहाँ पे सारी permission, जो भी है different types की, सारी permission enable कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी permission deny नहीं करनी है, तो सारी permission enable करने के बाद, हमें जाना है other permission पे, तो other permission पे भी हमें क्या करना है, one by one सारी permission enable कर देनी है सारी permission enable करने के बाद, हमें नीचे scroll down करना है, और एक option देगेगा, नीचे आपको जैसे scroll down करोगे तो यह option होगा restrict data usage का तो हमें क्लिक करना है इसमें wifi और mobile data आपको दिखेगा तो wifi और mobile data इन दोनों को आपको क्या करना है enable करना है अगर by chance off होगा तो इनको on कर लेना है और ध्यान रखने हैं इनको अभी off नहीं करना है तो यह सब करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है और यहाँ पर एक option होगा clear default का इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद एक बार अपने app को force stop कर दिजेगा force stop करने के बाद एक बार अपने device को restart किजेगा restart करने के बाद 5 minute wait किजेगा और 5 minute बाद आपकी जो भी problem है वो solve हो जाएगी I hope आपके लिए यह video informative साबित होई होगी